तो और मेरे भाइयों कैसे हो यार आप सभी लोग। तो आप सभी का स्वागत है manhwa 007 में। अब यार वीडियो स्टार्ट करने से पहले ना मेरे को एक बात बतानी है। वो बात यह है कि तुम्हारा भाई मतलब ठीक ठाक सही सलामत गांव पहुंच चुका है। अब गांव तो मैं पहुंच चुका हूं, लेकिन यार यहाँ पे इंटरनेट और जो इलेक्ट्रिसिटी वगैरह वगैरह है, वैसे लाइट तो है लेकिन हाँ यार नेट तो बिल्कुल भी है ही नहीं। मतलब जो मतलब फ़ोन के अंदर फाइव जी वगैरह डाटा होता है ना, वो तो अनलिमिटेड वाला है ही नहीं यार। यहाँ पे फोर जी डाटा चल रहा है मेरा, जो कि भाई मात्र डेढ़ जी बी डाटा मिलता है। तो डेढ़ जी बी के अंदर मतलब तुम लोग खुद सोचो यार, मैं मतलब एक घंटे की वीडियो कैसे अपलोड कर सकता हूँ, नहीं कर सकता मैं, ठीक है। तो फिलहाल मतलब पंद्रह दिन के लिए तुम लोग बस झेल लो, ठीक है। पंद्रह दिन की बात है, उसके बाद तो मैं दिल्ली आ ही जाऊँगा। उसके बाद तुम लोग के लिए बहुत बड़े बड़े सरप्राइज़ लेके आने वाला हूँ, ठीक है। तो फिलहाल के लिए अभी आप लोग को ना मतलब छोटा सा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। एक तो भाई क्वालिटी, मतलब क्वालिटी थोड़ा मतलब मैं हल्की क्वालिटी डालूंगा ताकि यार डेढ़ जी बी के अंदर निपट जाए, ठीक है। बाकी हाँ ड्यूरेशन से भी मतलब कॉम्प्रोमाइज़ कर लो यार, ठीक है। तो कोई नहीं गाइस, खैर छोड़ो, वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। फिलहाल वीडियो की स्टार्टिंग में हमें दिखाई दे रहा होता है कि वैन, एक लड़की ना वैन वैन पूछ रही होती है, वैन वैन क्या तुम ठीक हो? वो कह रही होती है कि वैसे मैं सच बताऊं तो कुछ कुछ ना अजीब सा लग रहा है, मतलब अजीब सा लग रहा है क्योंकि मेजोरिटी कुछ अलग लग रहा है। वो कह रही होती है क्या सच में, वैसे तुमने अपना रियल फेस क्यों नहीं दिखाया अभी तक, बताओ। अब वो उससे पूछ रही होती है कि तुमने अपना रियल फेस क्यों नहीं दिखाया। वो कहने लगती है कि मैंने रियल फेस, अरे यार मेरे को डर लग रहा था, मैं नहीं चाहती थी ना कि अनवांटेड जो भी बंदे हैं ना वो मेरी तरफ अट्रैक्ट हो जाए। मेरे को पता था अगर मैंने अपना रियल फेस दिखा दिया ना तो सब लोग मेरे को मतलब पीछे पड़ जाएंगे। अब वो लड़की यान यान कह रही होती है कि मैंने ये तो एक्सपेक्ट नहीं किया था इससे। फिलहाल हम देखते हैं रात वगैरह हो चुकी होती है और जो यान, जो वैन वैन होती है ना वो मतलब मस्त फ़ोन में लगी हुई होती है। वो सोच रही होती है कि मुझे लगता है कि जो किन है ना वो सैन सिटी जा चुकी होगी, तो चलो अब मुझे सियान के पास जाने का मौका मिल जाएगा उससे बातचीत करने का। तभी हम देखते हैं वो फटाफट मैसेज वगैरह टाइप कर देती है। वो लिख रही होती है कि मुझे बहुत ज़्यादा तुम्हारी याद आ रही है डार्लिंग। अब वो ये बात वगैरह लिखती है और कह रही होती है कि तो बताओ मैं क्या आपको नेक्स्ट फ्राइडे आ सकती हूँ क्या आपके घर के पास, मतलब घर पे। अब वो ये बात बोल रही होती है। अब वो ये मतलब मैसेज वगैरह लिख के सेंड कर देती है। तभी सियान का मैसेज भी आता है, वो भी हाँ बोल रहा होता है। अब वो सोच रही होती है कि वैसे मेरे को लग रहा था कि मतलब मैंने सोचा था कि आखिर सियान का जो एक्सप्रेशन होगा वो कैसा होगा अगर मैं इस टाइप के मैसेज भेजूंगी, लेकिन वो तो ठीक है यार। अब वो यही बातें सोच रही होती है कि उसका एक्सप्रेशन तो ठीक है। तभी वैन वैन एक और मैसेज लिख देती है। अब वो लिख रही होती है कि वैसे ये बताओ क्या स्नो स्नोबॉल जो है वो घर पर है, बताओ मेरे को, मुझे ना उसके साथ में खेलना है। अब वैन वैन ये मैसेज लिख रही होती है। तभी हम देखते हैं जो सियान होता है वो बोल रहा होता है कि हाँ वो घर पर है। अब वो खुश हो जाती है, कह रही होती है कि वाह अब मैं स्नोबॉल के साथ खेलूंगी। ये पता नहीं भाई सर गोलू मोलू मतलब जो ये वाइट टाइगर है इसके साथ में खेलने में कितना मज़ा आता है। अब भाई सीन वगैरह शिफ्ट, शिफ्ट हो जाता है और हमें दिखाई दे रहा होता है कि जो रात वगैरह हो चुकी होती है। तभी हमें ना सियान का घर दिखाई दे रहा होता है। वो कह रहा होता है कि देखो जो सलूट है ना उसे वापस लेकर आओ। वो कह रहा होता है क्या सलूट को वापस लेकर आऊँ, लेकिन ये तो डेड नाइट है ना, किसे पता, और वैसे भी गॉड ही जानते हैं कि वो ज़िंदा होगा या फिर मतलब मर गया होगा। अब मैं बता दूं जो स्नोबॉल है ना वो मतलब हंटिंग के लिए जा रखा है। अब वो हंटिंग के दौरान मर जाता है या फिर ज़िंदा होता है किसी को नहीं पता।
फिलहाल वो पूछ रहा होता है, कह रहा होता है, सियान कह रहा होता है कि और, और भी कुछ कहना है क्या तुम्हें? वो कह रहा होता है कि नहीं नहीं मैं बस ढूंढ के लेके आऊँगा, ओके। अब वो बोल रहा होता है कि हाँ लेके ही भी आना है, ठीक है, और तुम्हारे पास टाइम है फ्राइडे तक का, फ्राइडे से पहले पहले लेकर आ जाओ। वो कह रहा होता है कि समझ गया, क्या इस धरती पे स्नोबॉल एग्जिस्ट करता है? ओह शिट, कहाँ ढूंढूंगा मैं उसे। अब हम देखते हैं सीन शिफ्ट होता है, हमें ना मतलब मॉर्निंग का सीन दिखाई दे रहा होता है, जहाँ पर हम देखते हैं वैन वैन मतलब मस्त सज धज के रेडी होने वाली होती है। अब वो नहा धो के मतलब रेडी हो चुकी होती है, फिलहाल वो ड्रेस वगैरह चेंज कर रही होती है, मतलब वो ड्रेस वगैरह पिकअप कर रही होती है। तभी हम देखते हैं उसने एक मस्त ब्यूटीफुल टाइप की जो ड्रेस होती है वो वियर कर ली होती है। अब भाई ये ड्रेस इतनी मस्त लग रही होती है, वो कह रही होती है कि ये ना मेरे को मेरे भाई ने गिफ्ट करी थी बर्थडे वाले दिन, दो साल पहले की बात है ये। अब वो ये बातें सोच रही होती है, कह रही थी कि जब मेरा भाई ने मेरे को गिफ्ट किया था ना, उसके बाद फिर मैं मतलब अपने भाई से मैंने ब्रेकअप वगैरह कर लिया, अपनी पूरी फैमिली से ब्रेकअप कर लिया। और मैं बैठ के साथ कह सकती हूँ कि जो मेरा भाई है ना वो मेरे से बहुत ज़्यादा ही फ्रस्ट्रेट होगा, उसे लग रहा होगा कि एक कठोर लड़की कैसे उसकी बहन हो सकती है। अब वो ये सारी बातें सोच रही होती है। तभी हम देखते हैं वो यान से कह रही होती है कि तो बताओ मैं कैसी लग रही हूँ। यान कह रही होती है कि वाह तुम तो बहुत गॉर्जियस लग रही हो यार। अब वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है। तभी वो कह रही होती है कि चलो ठीक है मैं जा रही हूँ क्लास के लिए। वैन वैन जा चुकी होती है क्लास के लिए। तभी जो यान होती है ना वो सोच रही होती है कि मेरे को अब याद आया, याद आ रहा है यार ये लड़की कितनी सुंदर है, वाह कसम से। तभी सीन शिफ्ट होता है, हमें ना क्लास का सीन दिखाई दे रहा होता है, जहाँ पर हम देखते हैं वो क्लास के लिए आ चुकी होती है। फिलहाल वो जैसी क्लास के अंदर आती है ना भाई सब लोग ना साइलेंस हो जाते हैं। अब हम देखते हैं भाई सबके सब जो बंदे होते हैं ना साइलेंस हो जाते हैं, मतलब वैन वैन को सॉरी वैन वैन को देख के। अब वो जैसी क्लास के अंदर आती है सब लोग देख रहे होते हैं, कह रहे होते हैं कि ओ माय गॉड वाह वैन वैन सच में ब्यूटीफुल है, सच में, हाँ यार ये तो गॉर्जियस है, सच में ये तो कल से बहुत सुंदर लग रही है। अब सब लोग बस यही बात बोले जा रहे होते हैं। तभी हम देखते हैं जो सिया होता है वो कह रहा होता है कि मैं यार कल जल्दी में था तो मैं चला गया, लेकिन हाँ आज मैं श्योर हूँ कि ये बहुत सुंदर है। अब सिया भी यही बातें सोच रहा होता है। अब हम देखते हैं वैन वैन आती है अपनी चेयर पर आके बैठती है। अब वो जैसे आके बैठती है ना वो नोटिस करती है कि उसके पास बहुत सारे लोगों ने उसे गिफ्ट वगैरह रख रखी होती है उसके लिए उसकी डेस्क पर। अब वो नोटिस कर रही होती है, कह रही होती है कि वाह इतने सारे लोगों ने मेरे लिए गिफ्ट रख रखी है, शिट यार शिट, मैं यही तो नहीं चाहती थी। अब हम देखते हैं भाई उसकी ड्रेस मतलब उसकी डेस्क पे ना बहुत सारे लोगों ने गिफ्ट वगैरह रख रखा था। तभी जो सिया होता है वो कह रहा होता है कि वैसे मैं बता दूं तुम मतलब कल से ना तुम, मुझे लगता नहीं कि तुम कल से हंसी होगी है ना। वो कह रही होती है कि देखो तुम अपने काम से काम मतलब रखो, और वैसे भी मैं बता दूं जो मेरा बॉयफ्रेंड है ना डार्लिंग, वो जो भी कहेगा मैं वो करूँगी। अगर वो बोलेगा कि मैं भूत वाले कपड़े पहनूँ तो मैं भूत वाले कपड़े पहन सकती हूँ, ठीक है। अब वो जैसे ये बात बोलती है वो सिया सोच रहा होता है क्या डार्लिंग बॉय, ओहो शिट, ये उस बंदे को डार्लिंग कैसे कह सकती है। अब सिया यहाँ पे शॉक्ड हो जाता है। तभी हमें खिड़की की तरफ का सीन दिखाई दे रहा था जहाँ पर हम देखते हैं बारिश वगैरह आ रही होती है और मतलब ठंडा मौसम हो चुका होता है बहुत ज़्यादा। अब हम देखते हैं तीन चार लड़कियाँ आती है, वो कह रही थी कि यार सच में बहुत ज़्यादा ठंड लग रही है, मेरे को ना कपड़े पहन के आना चाहिए था, मैं जा रही हूँ कोट पहन के आऊँगी। दूसरी लड़की भी कह रही होती है कि हाँ सच में कितना बुरा लगा है यार, बारिश वरस मतलब बारिश वगैरह भी हो रही है और हम तो मतलब समर के कपड़े पहन कर आए हैं, गर्मी वाले कपड़े, मुझे अच्छे कपड़े पहनने चाहिए थे।
मतलब मोटे वाले। वैन वैन कह रही होती है कि मेरे को भी सूट वगैरह लेकर आना पड़ेगा, शिट मुझे घर जाना पड़ेगा। अब वो जैसी बाहर निकलती है ना, उसे नोटिस होता है कि वहाँ पर ना एक पर्सन होता है, वो पर्सन और कोई नहीं उसका भाई होता है। वो देख लेती है अपने भाई को। अब हम देखते हैं उसका जो भाई होता है ना, वो क्लासरूम वगैरह ढूंढ रहा होता है। वो क्लासरूम और किसी की नहीं, मतलब सैन मैंक्यू के बारे में क्लास ढूंढ रहा होता है, क्योंकि उसे सैन मैंक्यू से मिलना था। फिलहाल हम देखते हैं सैन मैंक्यू से वो मिल भी जाता है। कह रहा होता है कि देखो मैं तुम्हारे लिए कपड़े वगैरह लेकर आया हूँ और मतलब एनवायरनमेंट अचानक से चेंज हो गया ना, इसीलिए। वो कह रही होती है कि मुँह फैंग तुम, अरे अब हम देखते हैं भाई उसको मतलब वो कम जो भी कोट कोट वगैरह होता है वो उसे उड़ा भी देता है। अब वो जैसी ये देखती है ना, वो बहुत ज़्यादा शॉक्ड हो जाती है। तभी पीछे से सिया आता है, ओ हेलो, आखिर तुम्हें हुआ क्या है? क्या तुम्हें हैंडसम आदमी को देख के चक्कर आने लगते हैं क्या? अब सिया ये बात पूछ रहा होता है उससे, लेकिन हम देखते हैं वो जो लड़की होती है वैन वैन, वो कुछ बात ही मतलब कुछ भी नहीं, उसकी बात पे ध्यान ही नहीं देती। फिलहाल वो देखे जा रही होती है कि जो उसका भाई है वो कैसे मैंक्यू के साथ में है और उसकी केयर वगैरह कर रहा है। तभी वो गुस्से में आ जाती है, वो मतलब गुस्से से जा रही होती है। अब वो जैसी पीछे जाती है ना, वह उससे टकरा टकराने वाली होती है सिया से। सिया कह रहा होता है कि वैन वैन क्या हुआ तुम्हें, हे हे क्या हुआ तुम्हें? लेकिन हम देखते हैं वैन वैन आती है अपने डेस्क पर आके ना बैठ के फिर से रोने लगती है। अब मुझे नहीं पता भाई ये रो लड़की लड़की जो भी है वो रो क्यों रही है। फिलहाल वो कह रही होती है कि मेरा पागल भाई। अब वो ये बात बोल के बोल के मतलब रोने लगती है। तभी सिया आता है उसके पास, कह रहा होता है कि वैन वैन आखिर तुम्हें हुआ क्या है, बताओ तुम रो क्यों रही हो, देखो रो मत प्लीज़। वो कह रही होती है कि देखो मुझे ठंड लग रही है, मैं इसलिए रो रही हूँ, क्या तुम्हें ठंड नहीं लग रही है बताओ। अब वैन वैन से पूछ रही होती है क्या तुम्हें ठंड नहीं लग रही। सिया कह रहा होता है कि यार तुम कितनी काइंड हो सच में, जैसे ओ गॉड ये लड़की कितनी काइंड है। अब हम देखते हैं भाई वो अपनी ड्रेस वगैरह उतार के उसे मतलब पहनाने लगता है। फिलहाल वो अपनी ड्रेस उतार देता है और उतारने के बाद ना उसके ऊपर ड्रेस मतलब पहना देता है उसे। वो कह रहा होता है कि तुम्हें ठंड लग रही थी ना इसीलिए लो पहन लो। अब वो जैसी ड्रेस पहनाता है सब लोग सारी सारे बंदे देख रहे होते हैं इसे। अब क्लास के अंदर फिर से साइलेंस हो चुका होता है, सब लोग बस उसी को देख रहे होते हैं, वैन वैन की शक्ल देखो जरा। तभी हम देखते हैं यहाँ पे जो मैंक्यू होता है और जो मुफैंग होता है, मुफैंग तो जा चुका होता है, मैंक्यू भी खुश हो रही होती है। तभी पीछे से आवाज़ आ रही होती है, ओ माय गॉड मेरा आइडियल, आइडियल ने क्या किया, शिट ऐसा नहीं होना चाहिए था। तभी एक बंदा कह रहा होता है कि यार ये तो एफ क्लास के बारे में है ना, हाँ हाँ आखिर हुआ क्या है वहाँ पर, तुम्हें पता है अभी जो सिया है ना उसने अपनी टी शर्ट उतार के दी किसी को। क्या टी शर्ट उतार उतार के दी किसको, वैन वैन को? ओ नो वाह, तो फिर चू चैंगसू का क्या होगा बताओ। अब जो मैंकी होती है ना वो सारी बातें सुन रही होती है। अब ये क्लास एक ही में पढ़ती है और जो वैन वैन होती है वो क्लास एफ में पढ़ती है। फिलहाल ये सारी बातें हो रही होती है। वो कह रहे होते हैं कि वैन वैन सच में कितनी दुष्ट है, पता है तुम्हें, वो उस क्लास की स्कूल की सुंदर लड़की में से एक है। अब ये सारी जैसी अफवाहें उड़ रही होती है ना भाई, हम देखते हैं सैन मैंक्यू की मतलब किलस चुकी होती है बहुत ज़्यादा। वो कह रही होती है कि हाँ वैन वैन तो बहुत ही सुंदर है भाई, अब लग रहा है कि वो सिया के बराबर है। हाँ हाँ सही, तो सही कह रही हो तुम, हाँ लेकिन वो मेरे बंदे को क्यों ले गई। अब भाई सब लोग यही सोच रहे होते हैं। तभी हम देखते हैं भाई जो ये लड़की होती है सैन मैंक्यू ये अलग ही सोच रही होती है। फिलहाल हम देखते हैं वो कह रही होती है कि तुम छोड़ूंगी नहीं मैं तुम्हें, लेकिन हाँ तुम्हें तुम बस ज़्यादा देर तक खुश नहीं रह सकती <laughs> वैन वैन, बस मौज कर लो जितना कर सकती हो। तभी हम देखते हैं वो कह रहा होता है कि देखो आखिर हुआ क्या है तुम्हें, क्या तुम मेरे कपड़े से डिससेटिस्फाई हो, बताओ मेरे को। देखो तुम्हें ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, तुम्हारी नाक वगैरह बह रही है ठीक है, तुम मेरे शर्ट से पहुँच सकती हो ठीक है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब वो ये बात बोल रहा होता है।
अब जैसे ही सिया ये बात बोलता है ना, हम देखते हैं भाई सारी लड़कियाँ वैन वैन को घूरे जा रही होती है। वैन वैन कह रही होती है कि शिट, आखिर ये मेरे को इतनी इंपॉर्टेंट क्यों दे रहा है, क्या हो गया मेरी लाइफ को, शिट यार। हम देखते हैं तभी वो दोनों लड़कियाँ आ जाती है। अब चैंगसू भी आ जाते हैं यहाँ पर, वो कह रही थी कि वैन वैन तू इतनी बेशरम निकलेगी, मैंने कभी सोचा नहीं था, तू कितनी बेशरम है, देखिए जरा अपने आप को। तभी दूसरी लड़की भी कह रही होती है कि एग्जैक्टली हाँ, तुझे पता नहीं क्या सिया और चैंगसू के बारे में, मतलब तू आखिर ऐसा कैसे कर सकती है। अब भाई इसके चेले चपाटे भी आ चुके होते हैं जो चैंगसू के होते हैं। तभी हम देखते हैं वो बोल रही होती है, कह रही होती है कि देख मैं बता रही हूँ तेरे को। तभी हम देखते हैं जो सिया होता है ना वो बोल रहा होता है, क्या होता है कि ओ तुम सब चुप हो जाओ, मैं तुम्हें वार्न कर रहा हूँ, समझे। लेकिन हम देखते हैं चैंगसू कह रही होती है कि देखो क्या मैं गलत बोल रही हूँ, एक तो इस लड़की ने मेरा आदमी चुरा लिया और ऊपर से इतनी बेशरम हो रही है, समझ में नहीं आ रहा। तभी हम देखते हैं जो वैन वैन होती है ना वो कह रही होती है क्या मैंने इसका आदमी चुरा लिया, ओहो प्लीज़ अगर इसे पता चलेगा ना कि ये मेरा भतीजा है तो ये खुद हैरान हो जाएगी, क्या करूँ मैं इस लड़की का। अब वो सारी बातें सोच रही होती है, तभी वो बोल रही होती है, कह रही होती है कि चैंगसू तुम्हें पता भी है मैं तुम्हें कितनी बार बता चुकी हूँ, मैं तुम्हें ऑलरेडी कह चुकी हूँ कि मेरे एक बॉयफ्रेंड है और मैं बता दूँ जो मेरा बॉयफ्रेंड है ना वो यहीं पर है और मुझे किसी के भी मतलब आदमी को चुराने की कोई ज़रूरत है नहीं। अब वो जैसे ये बात बोलती है ना, हम देखते हैं भाई सिया चिढ़ने लगता है, वो कह रहा था कि तुम आखिर ऐसा कैसे बोल सकती हो तुम यार। तभी वो लड़की बीच में आती है, कह रही होती कि हे वैन वैन देखो तुम कितनी बोल्ड हो यार, सच में तुम्हें पता भी आखिर सिया है कौन है। अब पीछे वाली लड़की बोल रही होती है एग्जैक्टली तुम्हें पता भी आखिर तो वो है कौन, और तुम्हें क्या लगता है कि तुम्हारा जो बॉयफ्रेंड है वो सिया से ज़्यादा अच्छा दिखता है? हाँ, ऐसा तो कभी हो ही नहीं सकता। अब वो लड़की ना ये बात बोले जा रही होती है, तभी हम देखते हैं बाहर एक लड़की बोल रही होती है, कह रही होती है कि हे इधर देखो जरा, वो लड़का कितना हैंडसम है यार, वो कितना सुंदर लग रहा है, वाह गॉर्जियस। अब वो लड़की अचानक से बात ये बोल, ये बात बोलती है। तभी हम देखते हैं जो सियान होता है ना वो आता है। अब उसकी जैसी एंट्री होती है भाई सब लोग देखे जा रहे होते हैं उसे। अब आस पड़ोस की जितनी लड़कियां होती हैं ना वो देखे जा रही होती है, कह रही होती है कि ओ माय गॉड ये बंदा। अब भाई सियान लग भी रहा होता है अच्छा, वैसे मुझे समझ में नहीं आया कि ये बंदा लग कहाँ से रहा है अच्छा इन लोगों को। फिलहाल वो कह रही होती है कि वाह, सारी लड़कियाँ तो भाई इसकी दीवानी हो जाती है। तभी जो सैनमैन की होती है ना वो सोच रही होती है कि सियान आखिर वो यहाँ पे क्या कर रहा है। देखो अगर इसे कंपेयर किया जाए ना तो सॉन्ग जीहान और मुफैंग और ये सिया कुछ भी नहीं है इसके मुकाबले। एक बार बस मेरे को बस ये आदमी मिल जाए, एक बार सियान मिल जाए बस, फिर तो वैन वैन तेरी छुट्टी कर दूंगी मैं। अब भाई वो जैसी बंदा आ रहा होता है ना जो सियान होता है, सारी लड़कियां बात कर रही होती है, कह रही होती है कि ओ माय गॉड वैसे ये आखिर लड़का ढूंढ किससे रहा है, मुझे भी नहीं समझ में आ रहा। अब भाई सारी लड़कियां यही बातें बोले जा रही होती हैं। तभी हम देखते हैं इन दोनों की फाइट हो रही होती है वहाँ पर। वो कह रही होती है देखो तुम अपने कपड़े जल्दी से फटाफट पहनो। वो कह रहा होता है कि नहीं मैं नहीं पहनूंगा। तभी एक लड़की कह रही होती है कि वो उधर देखो वो आ रहा है, कितना सुंदर लड़का है, कौन है आखिर वो। तभी हम देखते हैं जब बहन होती है ना वो कह रही होती है क्या तुम मरना चाहते हो, देख मैं आज तेरी पैंट फाड़ दूंगी तब तक अगर तूने कपड़ा नहीं पहना तो, मैं तुझे बता रही हूँ, रुक जा अभी तू। अब वैन वैन यहाँ पे लड़े जा रही होती है और उसे कपड़े पहनाए जा रही होती है, लेकिन हम देखते हैं वो पहन नहीं रहा होता। तभी अचानक से वो आता है। अब वो जैसे ही आता है ना वैन वैन तो यहाँ पे फ्रीज हो जाती है, बिल्कुल ही फ्रीज। अब वो यहाँ पे ना हम देखते हैं बिल्कुल मतलब मूर्ति बन चुकी होती है पत्थर की और पत्थर भी टूट चुका होता है। तभी हम देखते हैं जो सिया होता है वो भी नोटिस कर लेता है, वो भी देख लेता है कि सियान आ चुका है। अब हम देखते हैं भाई बटलर सुना उसकी आंखें फटने वाली होती हैं। वो कह रहा होता है कि शिट ये क्या देख लिया मैंने, अब क्या होगा भाई।
अब हम देखते हैं वैन कह रही होती है कि ओ डार्लिंग तुम तुम यहाँ पर कैसे? तभी वो ना उसे चींटी काटती है। वो जैसी चींटी काटती है वो कहता है आओ ये क्या कर रही हो तुम? वो कह रही होती है कि वैसे ये सारी ना कुछ भी नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है, देखो तुम सब लोग अपना अपना काम करो, चलो ठीक है ठीक है काम करो। तभी हम देखते हैं सियान आगे की तरफ आता है और वो ना उस लेटर को देखता है। अब उस लेटर के अंदर आई लव यू वगैरह वगैरह लिखा होता है, माई लव फलाना ढमकाना जो भी है वैन वैन के बारे में लिखा होता है। अब वो जैसे ये पढ़ता है ना भाई सी सियान जैसे ये पढ़ता है वैन वैन की तो मतलब होश उड़ चुके होते हैं। वो कह रही होती है कि नहीं नहीं देखो ऐसा कुछ भी नहीं है जैसे तुम सोच रहे हो, ठीक है। ओह नो मैं तो गई यार, अगला साल मेरे को भी इसी में बिताना है, शिट मैं क्या करूँगी। नहीं नहीं माय डियर ऐसा कुछ भी नहीं है डार्लिंग, सोचो समझो। अब यार उप्स क्या करूँ मैं, ये गलत टाइम मेरे साथ ही क्यों होता है। अब ये सारी बातें सोच रही होती है। तभी हम देखते हैं अच्छू उसे छींक आती है, मतलब उसे ठंड वगैरह लग रही होती है। लेकिन हम देखते हैं जो सियान होता है ना वो बटलर शू की तरफ इशारा करता है, वो मात्र इशारा ही करता है, इतने बटलर शू कह रहा होता है कि समझ गया। अब हम देखते हैं वो उसके लिए ना मतलब जो सूट लेकर आया था वो निकालने लगता है। थोड़ी देर के बाद सियान उसे सूट पहना देता है। अब वो जैसे उसे सूट पहनाता है ना सब लोग देखने लगते हैं। फिलहाल हमें दिखाई दे रहा होता है कि जो सियान होता है वो उसे सूट पहना रहा होता है। अब जो वैनवैन होती है ना वो सोच रही होती है, कह रही होती है कि क्या सियान सच में मेरे लिए सूट लेकर आया है, वाह उसे मेरी कितनी फ़िक्र है, ये मेरे लिए सच में लेकर आया है, वो भी कोट। अब वो ये बातें सोच रही होती है। तभी हम देखते हैं जो सियान होता है वो भी मुस्कुरा रहा होता है, वो हल्का सा मुस्कुराता है बस। अब भाई सारी लड़कियां देख रही होती है, कह रही होती है कि ओ नो तो ये हैंडसम बंदा इसके लिए आया था सच में, हाँ वैन वैन सच में वो सच बोल रही थी कि उसका एक बॉयफ्रेंड है सच में यार, इसका मतलब ये जो बोलती थी इसका बॉयफ्रेंड इतना अच्छा है, ये तो सिया से भी अच्छा है यार, देखो जरा इसका चेहरा देखो, ऊ मैं तो इसकी दीवानी हो गई। अब ये लड़की ये बात बोली और बोले जा रही होती है। तभी हम देखते हैं वो जो लड़की होती है ना चैंगसू, वो कह रही होती है कि ओ नो वैन वैन का बॉयफ्रेंड तो कितना सुंदर है यार, ये तो सी फैमिली का हेड है। ओ नो सी फैमिली और सिया फैमिली, अच्छा अब समझ में आया मुझे सिया इसके साथ फ्लर्ट क्यों करता रहता था। अरे यार अब वो चैंगसू ये बात सोच रही होती है, कह रही होती है कि ओ नो शिट अब मुझे समझ में आया, ये मत बोलना कि वैन वैन और इनका अच्छा शिट। तभी हम देखते हैं सिया कह रहा होता है कि देख अगर तुम्हें मरना नहीं है ना तो अपनी मुंह बंद रखना, ठीक है। अब सिया ये बात सोच रहा होता है। तभी हम देखते हैं जो सियान होता है ना वो कह रहा होता है कि क्या ये तुम्हें ठीक आ रहा है। वैन वैन कह रही होती है कि हाँ ठीक आ रहा है। अब भाई हम देखते हैं बंदे कह रहे होते हैं कि ओ माय गॉड मैं तो इमेजिन भी नहीं कर सकती कि वैन वैन मतलब सियान ने वैन वैन को ढूंढा है या फिर वैन वैन ने सियान को ढूंढा है, समझ में नहीं आ रहा। अब सब लोग यही बातें सोच रहे होते हैं। लेकिन तभी हमें दिखाई दे रहा होता है कि जो सैन मैंकी होती है ना वो बीच में आ रही होती है। वो कह रही होती है कि एक्सक्यूज़ मी एक्सक्यूज़ मी जरा हटना हटना। अब वो ये बात बोलती हुई बीच में आ जाती है। तभी वो जैसे ही आते हैं ना एक लड़की नोटिस कर रही होती है, कह रही होती है ये तो सैन मैंक्यू है ना ए क्लास से, आखिर ये लड़की यहाँ पे क्या कर रही है। तभी वो आती है, वो कह रही होती है कि मिस्टर सी देखो प्लीज़ आप गलत मत समझना यहाँ पर सिया और वैन वैन को, देखो ये लो ये दोनों ना बस यहाँ पर नॉर्मल बस एक फ्रेंड है, फ्रेंड और कुछ भी नहीं। अब वो बीच में आके जानबूझ के ये हरकतें कर रही होती है। तभी हम देखते हैं वो उससे कह रही होती है, कह रही होती है कि वैन वैन देखो मैंने को पता, उसे पता नहीं था, मतलब वो बस ऐसी हरकतें वगैरह करती थी, लेकिन कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब वो ये बात बोले जा रही होती है, कह रही होती है कि वो दिल की बहुत अच्छी है, मतलब साफ़ है, वो अपने आसपास मतलब हरकतें कर देती है, लेकिन हाँ वो दिल की साफ़ है। तभी हम देखते हैं जो वैन वैन होती है वो सोच रही होती है, कह रही होती है कि मेरी पहली लाइफ में ना इसे बिल्कुल भी नहीं पता चला कि सिया और सियान के बीच में रिलेशन क्या है।
वो कह रही होती है कि वैसे सिया देखो माना कि तुमने उसे अपनी ड्रेस दे दी और तुमने उस ड्रेस को जल्दी से जल्दी पहन भी लिया था कि लोग बाग तुम्हें गलत ना समझे, है ना। तो सिया तुम्हें ना ये बात जानने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि अगर वैन वैन किसी और लड़के से बात कर भी लेती है और एक्स्ट्रा बात भी कर लेती है तो फिर जो सी है वो कुछ नहीं बोलने वाले, ठीक है, वो कुछ नहीं करेंगे। तभी हम देखते हैं वो जो लड़की होती है ना सैन वैन की, वो सोच रही होती है कि आखिर इसकी हिम्मत कैसे हुई ये सब बोलने की। मतलब मुझे याद है एक पर्सन ने ना सिया के बारे में कुछ इंसल्ट वगैरह कर दिया था, तो जो सियान होता है उसने उसकी जीभ ही काट दी थी और ये लड़की इतनी तेज तेज बोले जा रही है, शिट। तभी हम देखते हैं जो सिया होता है वो कह रहा होता है कि तो क्या, मैंने तो बस अपनी शर्ट ही तो दी है उसे, और क्या, और क्या बोला है बताओ। अब वो ये बात जैसी बोलते हैं ना, हम देखते हैं सैन मैंक्यू कह रही थी कि तू ओ शिट। अब वो जैसे ये बात बोलती है, मतलब वो जैसी सिया ये बात बोलता है ना, सब लोग बातें कर रहे होते हैं, कह रहे होते हैं क्या वैन वैन मतलब कितनी बेशरम है, लोमड़ी है लोमड़ी, हाँ दो लड़कों के साथ खेल रही है, क्या दो लड़के एक साथ फाइट करने वाले वो भी एक लड़की के लिए, ये तो ब्रेकिंग न्यूज़ हो गई। अब भाई क्लास के अंदर ये सारी बातें हो रही होती है। मैंक्यू फिर से बोलने लगती है, कह रही होती है कि देखो तुम्हें पता नहीं है क्या वैन वैन का ऑलरेडी बॉयफ्रेंड है और तुम ये सारी बातें जानने के बावजूद तुम उसके साथ फ्लर्ट कर रहे हो, देखो क्या तुम्हारी फैमिली ने तुम्हें यही सिखाया है। अब मैंक्यू उससे ये बात बोली होती है सिया से, सिया कह रहा होता है कि तो क्या वैन वैन तो क्या, देखो वैन वैन मेरा पैंट फाड़े कुछ भी करे, तुम्हें उससे क्या प्रॉब्लम हो रही है, तुम्हें क्या प्रॉब्लम हो रही है। तभी हम देखते हैं जो वैन वैन होती है वो कह रही थी कि तुम दोनों बस करो यार। तभी हम देखते हैं जो सियान होता है ना वो कह रहा होता है कि सिया क्या तुम्हारा हो गया। अब वो ये बात बोलता है सिया से। अब सिया हैरान हो जाता है, कह रहा होता है कि म- मेरे से अ, क्या क्या तुम्हारा मतलब क्या है, क्या हो गया मेरा, आखिर तुम आप क्या मेरे को बच्चा समझते हो। अब सिया ये बात बोलता है सियान से, सियान कह रहा होता है क्या क्या कहा तूने, क्या तू अपने मैनर्स भूल चुका है। अब वो ये बात बोलता है सीधा। अब वो जैसे ये बात बोलता है ना भाई, हम देखते हैं सिया यहाँ पर बिल्कुल घबरा जाता है, वो कुछ बोल ही नहीं पा रहा होता है। वो कह रहा था कि नाइन्थ अंकल। अब वो जैसे ये बात बोलता है ना नाइन्थ अंकल, पूरी क्लास शॉक्ड हो जाती है, कह रही थी क्या नाइन्थ अंकल, ओ नो। अब भाई यहाँ पे सैन मैंक्यू की तरह हवा मतलब होश उड़ चुके होते हैं। वो कह रही होती क्या नाइन्थ अंकल। तभी वो बोल रहा होता है, कह रहा होता है कि देखो क्या तुम भूल चुके हो क्या कि तुम्हें वैन वैन को कैसे ट्रीट करना है और तुम्हें उसे क्या बुलाना है। वो कहने लगता है कि हाँ मुझे याद है नाइन्थ अंकल नाइन्थ आंटी। अब वो ये बात बोलता है, जैसे ही वो ये बात बोलता है सारी क्लास में मतलब जितने भी मेट होते हैं ना क्लासमेट, वो सारे हैरान हो जाते हैं, कह रहे होते हैं क्या आंटी, आंटी मतलब चाची, वो लोग शॉक्ड हो जाते हैं। तभी हम देखते हैं वैन वैन सोचने लगते हैं, कह रही होती है कि चलो अच्छा ही हुआ अब सिया ने मेरे को चाची बुला दिया, तो जितने सारी जो जो भी रूमर्स वगैरह फैल लेते हैं ना हमारे बीच, वो सब कुछ अब क्लियर हो जाएंगे। तभी हम देखते हैं तीन चार लड़कियां बातें कर रही होती है, कह रही होती है कि अब समझ में आया कि सिया वैन वैन के साथ ट्रीट क्यों करता था अच्छी तरीके से, हाँ इसीलिए तो। और मैंक्यू मैंक्यू तो मतलब इसके साथ का रिलेशन ख़राब करना चाहती है। हाँ अब सारे लड़के ना मतलब मैंक्यू के पीछे पड़ जाते हैं। अब मैंक्यू पास आती है उसके, कह रही थी कि वैन वैन देखो मेरा वो मतलब नहीं था, तुम तो जानती हो ना मेरे को, मैं तुम्हारी बेस्ट से बेस्ट फ्रेंड हूँ, देखो मैं तुम्हारी बेस्ट फ्रेंड हूँ क्योंकि इसलिए मेरे को तुम्हारी चिंता वगैरह हो रही थी, इसलिए मैं बस ये बात बोल रही थी। अब वो ये बात बोलती है उसके पास आ जाती है, वो कह रही थी कि इम्पॉसिबल, ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि मैं तुम्हारे पर डाउट करूँ, है ना, हम लोग तो फ्रेंड है ना, है ना, है ना। वो उसका हाथ पकड़ लेती है, मैंक्यू मैंक्यू ये बात हरकतें कर रही होती है। तभी हम देखते हैं जब वैन वैन होती है ना, वो कह रही थी कि रियली, लेकिन ये लोग तो बोल रहे थे कि तुम मतलब तुम और मेरा मेरा और जो सियान है हम दोनों का रिलेशन ख़राब करना चाहती हो।
अब वो ये सारी बातें बोलती है और कह रही होती है कि देखो मैं तुम्हें बता दूँ, ऑलरेडी तुमने ना मतलब जो येन के साथ में कर रखा है, तुमने ऑलरेडी येन का बॉयफ्रेंड छीन लिया, ठीक है, और अब तुम मेरी मेरा बॉयफ्रेंड छीनना चाहती हो, तुम्हें क्या लगता है कि तुम ऐसे कुछ भी कर लोगी? देखो ऐसा कुछ भी नहीं हो सकता, समझे तुम। अब हम देखते हैं वो कह रही होती है कि वैसे मैं बता दूँ मेरा बॉयफ्रेंड तो बहुत ही सुंदर है ना। अब वो इसके पास आती है और उसे मतलब पकड़ के ऐसे बोल रही होती है, कह रही थी वैसे भी मेरा बॉयफ्रेंड तो बहुत ही सुंदर है। अब वो ये बात बोलने लगती है और खुश हो जाती है। फिलहाल सियान भी उसी को देख रहा होता है। अब सारी लड़कियाँ हंस रही होती है, कह रही थी कि हाँ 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 बात तो सही बोली इसने, ये सच में लड़की पागल है। पहले इस तो ये एक दूसरे लड़के को सॉन्ग को बात कर रही थी, सॉन्ग के पीछे पड़ी थी, अब ये मुजान के पीछे पड़ी है, मुफांग के पीछे पड़ी हुई है। अब ये सारी बातें हो रही होती है, वो लड़की सोच रही होती है कि ओ नो आखिर इसे हुआ क्या। तभी वो कह रही होती है कि अरे सुनो सुनो देखो ऐसा कुछ भी नहीं है, देखो मैं मानती हूँ कि रूमर्स वगैरह फैल रहे हैं, लेकिन मेरी बात तो सुनो। तभी हम देखते हैं क्लास की घंटी वगैरह बजने लगती है। अब क्लास की घंटी बज रही होती है क्लास के लिए, तभी हम देखते हैं टीचर आते हैं, कह रही थी कि चलो गाइस क्लास के लिए टाइम हो गया है, ओके। अब हम देखते हैं लड़के बात कर रहे होते हैं, कह रहे होते हैं कि यार टाइम कितनी जल्दी चला जाता है, अभी तो हमने मस्ती करनी स्टार्ट ही करी थी यार, शिट। तभी जो मैनकी होती है वो कह रही थी कि वैन वैन देखो मुझे नहीं पता तुम कितना मेरे बारे में कितना सोचती हो, क्या गलत सोचती हो, ठीक है, लेकिन मैं बता दूँ मैं इनोसेंट हूँ, मैं तुम्हें फिर कभी मिलूंगी, ठीक है, टाइम निकाल के बात करूँगी तुमसे। अब वो ये बात बोल के जाने लगती है। तभी सियान कह रहा होता है कि जाओ तुम क्लास के लिए जा सकती हो, ओके। अब वो वैन वैन को क्लास जाने के लिए बात कर रहा होता है, वो कह रहा वो कहने लगती है कि अच्छा ठीक है मैं जा रही हूँ, लेकिन वेट रुको, क्या स्नोबॉल घर पर है? वो कहने लगता है कि हाँ घर पर आ गया। तभी हमें बटलर शू की शक्ल दिखाई दे रही होती है। वो कह रहा होता है कि अरे वो घर पर कब आया है, नहीं नहीं मेरे पास तो कोई ट्रैकिंग ही नहीं है इस लूट को ढूंढने का, ओ माय गॉड मैं क्या करूँगा। तभी जो वैन वैन होती है वो कह रही होती है कि चलो ठीक है फिर क्लास के बाद मैं आऊँगी, ठीक है, बाकी तुम आप अपने ध्यान से जाना, ठीक है। वो कह रहा होता है कि हाँ ठीक है। तभी हम देखते हैं बटलर से कह रहा होता है कि सर मैंने अभी तक उसे ढूंढा नहीं है। अब हम देखते हैं सियान कह रहा होता है कि देखो तुम्हारे पास एक दिन और बचा है, ठीक है, तो फटाफट ढूंढ के लाओ। अब वो ये बात बोल रहा होता है, वो कह रहा होता है कि हाँ मैं समझ गया, यस सर। अब वो सोच रहा होता है कि यार मैं क्या करूँ, मेरे को तो अपनी गलती माननी पड़ेगी, नहीं क्या करना पड़ेगा मेरे को। तभी हम देखते हैं सीन शिफ्ट होता है, हमें दिखाई दे रहा होता है क्लास वगैरह ओवर हो चुकी होती है। अब यान कह रही होती है कि वैन वैन वैसे तुम्हें यूनिवर्सिटी वगैरह जाना है ना, है ना, एग्जाम क्लियर करना है वहाँ का, तुम यूनिवर्सिटी पढ़ना चाहती हो, वैसे मुझे लगता है कि तुम्हें मैथ का ट्यूशन पढ़ना मतलब करा लेना चाहिए, समझी। वो कहने लगती है कि अरे डोंट वरी, चिंता मत करो, मैंने ऑलरेडी ट्यूशन ले रखा है मैथ का, ठीक है, और वो वर्ल्ड का बेस्ट ट्यूशन टीचर है जो भी है। अब वो ये बात बोली होती है, कह रही होती है कि चलो ठीक है फिर मैं जा रही हूँ, तुम अपना ख्याल रखना, ओके। यान भी कह रही होती है कि हाँ ओके। तभी हम देखते हैं बटलर से सोच रहा होता है कि वैन को ट्यूशन मिल गया, कब मिला मेरे को पता ही नहीं चला। तभी हम देखते हैं सीन शिफ्ट होता है, हमें दिखाई दे रहा होता है कि इनकी जो कार होती है वो घर पे आ चुकी होती है सियान के। फिलहाल हम देखते हैं वहीं पे हमें स्नोबॉल भी दिखाई दे रहा होता है जो कि बहुत ही क्यूट सा लग रहा होता है, सच में अच्छा तो लग रहा है वैसे। फिलहाल दरवाज़ा ओपन होता है और वो जैसी बाहर निकलती है ना वो देखती है स्नोबॉल, ये अब वो स्नोबॉल के पास भागती भागती आ रही होती है, कह रही थी कि वाह स्नोबॉल स्नोबॉल स्नोबॉल। अब वो भागती भागती उसके पास आती है, लेकिन हम देखते हैं स्नोबॉल, अब वो जोर से चिल्लाता है इसकी तरफ, वो डर जाती है लेकिन फिर भी उसके पास आ जाती है, कह रही होती है कि वाह वाह देखो देखो क्या ऐसे कितना क्यूट है यार, आ जाओ आ जाओ मैं तुम्हें प्यार करूँगी, फलाना ढमकाना जो भी है, वो ऐसी बातें कर रही होती है। तभी बटलर से सोच रहे होते हैं कि यार ये लड़की पागल है क्या, इसे डर नहीं लगता मरने से, सच में पागल है पागल। फिलहाल रात हो चुकी होती है यहाँ पर और हमें दिखाई दे रहा होता है कि वो ना अब क्लास के लिए आ चुकी होती है। वो कह रही थी कि चलो टाइम हो चुका है मेरा ट्यूशन लेने का।
ठीक है। अब वो सियान से ट्यूशन पढ़ने वाली है फ़िलहाल। अब वो गेट ओपन करती है और बटलर सू से पूछ रही होती है, कह रही थी कि ब्रदर सू क्या सियान बिज़ी हैं अभी? अब वो कैसा फील कर रहे हैं, मतलब फील कैसा कर रहे हैं वो? बटलर सू कह रहा होता है कि मिसी देखो मास्टर अभी तो फ़िलहाल के लिए फ्री हैं और ठीक है, वैसे अगर आपको कुछ भी है तो आप जा सकती हैं, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बटलर सू ये बात बोल के मतलब उसे अंदर भेज देता है। अब वो सोच रहा होता है ये जब से उसे पता चला है ना सियान को कि स्नोबॉल स्नोबॉल के पास गई हुई हो तुम, तब से वो बहुत ज़्यादा जेलस हो रहा है, वो ठीक कैसे हो सकते हैं। अब वो ये बात सोच के बहुत ज़्यादा खुश हो रहा होता है। फिलहाल हम देखते हैं जो वैन वैन होती है ना, वो कह रही थी कि चलो ठीक है फिर मैं जाती हूँ। अब वो उसके पास आती है, कह रही थी कि सियान क्या तुम अभी फ्री हो? अब वो उससे पूछ रही होती है, वो कह रहा होता है क्या क्या हुआ? तभी हम देखते हैं वो सोच रही होती है कि अरे सियान तो काफ़ी अच्छे मूड में लग रहा है, लेकिन बटलर सू की शक्ल देख के लग नहीं रहा था कि वो अच्छे मूड में होगा। खैर छोड़ो जाने दो। अब वो उससे पूछ रही होती है, कह रही थी कि वैसे आप क्या बिजी मतलब लेट नाइट तक काम करने वाले हो क्या? देखो मेरा ना एग्ज़ाम है नेक्स्ट मंथ, तो फिर मुझे क्या आप मतलब मैथ पढ़ा सकते हो एक दो घंटे के लिए? वो कहने लगता है कि हाँ मैं तुम्हें दो घंटे के लिए पढ़ा सकता हूँ। अब सियान ये बात बोल रहा होता है, कह रहा था कि मैं तुम्हें दो घंटे के लिए पढ़ा सकता हूँ। वो कह रहा वो कहने लगती है क्या सच में सच में पढ़ा सकते हो? वो कहने लगता है कि हाँ, लेकिन मेरी एक कंडीशन है। अब इस कंडीशन के साथ ये एपिसोड यहीं पे ख़त्म हो जाता है। तो गाइस तुम लोग बताओ तुम लोग को ये वाली वीडियो कैसी लगी? तो मिलता है कल एक और नई वीडियो, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, टाटा। और हाँ यार, अगर पीछे बैकग्राउंड वगैरह में कुछ भी हरकतें वगैरह हो रही हो तो यार थोड़ी देर के लिए मतलब थोड़े टाइम के लिए यार माफ़ कर दो मेरे को, मैं क्या ही कर सकता हूँ, मैं तो गाँव में आ रखा हूँ ना। खैर कोई नहीं गाइस, बाय बाय।